पंजाब मेरेटोरियस एंटरंस एग्वेशन चेप्टर वन केमिकल रेक्षिन एड एक्वेशन लिया है बिटा मैं जिन्नों असी पंजाब बीच करने आदा साइनिक के रहा है अते समी करना ते बिटा इस चेप्टर दे विच मैं उस सारे इंपोर्टेंट कोशन्स कवर कीते है विच आप वेरी इंपोर्टेंट अग्वेशन एंटरंस एंटरंस एंट एंट तोडेश पोर्टर एपिचे अब्दुल कलाम, यू रबान वद वेंग्स, दोंट रॉल, लर्न तू यूस तेम, फ्लाइं फ्लाइं तुसी सारे ओक्वेशन ना पैदा हुए हो जिन्ना त जल्दी जल्दी मैं दो पॉइंट्स ता मुए दे वारे कवर करांगी कि पहले मैं इकलिया है कि वत वत आर कैमिकल रेक्शन एंड बेर करेक्रिक्रिस्टेक्स, विटा, जिदे विच एक नमा नमी चीज बन दी है, ठीक है ना, बिटा, कोई परानी चीज, कोई फिजिकल च जड़ा नहीं हुंदा, एक नमी चीज बन दी है, देर इस अ परसेस इन विच न्यू सबस्टांस जड़े ओ फॉर्म हुंदे ने, सिर्फ एटम स्था री अर्रेंजमेंट टेक प्लेस हुंदा है, यह नि जस्ट जदा आपा कहने आपा अल्मीनियम ता लिया है ते ओधर अ वो हुंदे हन जो इस रियक्षन दे नवे जड़े सबस्टांस है, वो बन दे है, रियक्टेंट्स अपा कहने है अभिकारक, ते प्रोड़क्ट्स अपा कहने है उत्त पात, ठीक है बेटा, वट नेक्स्ट, ए मैं तो अडेली जस लिया है, टाइपस ओफ केमिकल रियक्शन पिटा, इसलिए लिया है, इसलिए लिया है, इसलिए लिया है आल आल एदी जनल, पर मैं इसलिए लिया है कि कुछ जेडिये तुसी रियक्शन करनी है आना हो ता मुझ इन्नू देखके ही समझ आ जानी है, जितना कि A प्लस B, Synthesis, मतलब कमभाइन कर देओ, तो अड़ी बु जड़ी दी यानी एक वरी जड़ी रिप्लेसमेंट होई है, उन्हु अपा कहने है डिस्प्लेसमेंट रेक्शन, की कहने है, डिस्प्लेसमेंट रेक्शन, ते जेड़ा A B, C D C, इसलिए विच जेड़ी एबिटा, एचे विच ते आना देखो, साडे जड़ी उत्पाद है वह अधे ची आप बेने सी जगा लली ए थे ना हना मेटा दोन ना भी रिप्लेस्मेंट हो जिन्नु अपकी कहने डबल रिस्प्लेस्मेंट और रियक्शन कहने है डबल इस्प्लेस्मेंट रियक्शन ती्क है केमिकल रिएक्षिन नहीं हुई है बेटा हुने मैं ता नूपड़ाया सी केमिकल रिएक्षिन आर दा प्रोसेस इन विच न्यू सबस्टांस फॉर्म्ड उन्तु सी एही डेफिनेशन तो जज़ करना है कि किदे विच न्यू सबस्टांस नहीं फॉर्म हुया Melting of Candle Wax burning of candle wax, 코ogenic Degestion of Food and Ripening omenaर बिटा Melting of candle wax candle melt की फिर सब लेकोगोगी बन गया wax again,Burn कीती पर एथे केम वैक्ष नहीं बनी,Burn देल मिल गैसीज भी पडिउस वया Digestion होया तो अडे बोटी चेज़रा फूड किता खादा उसी हो Noturedницめ,कर के तुट गया चोटे चोटे ते राइपनिंग ऑफ बनेना मीन्स बनेना पाक गया एदा मतलब किदे विच चैमिकल रियक्शन दा प्रोसीजर जडाया हो सौल होया इन दिस दाट की कैंडल वेक्स चीदो मेल्ट किती तो ओ कैंडल वेक्स ही बनी ठीक है बटा so our option A is correct answer ठीक है now our next question is the respiration process during which glucose undergoes slow combustion by combining with oxygen in the cells of our body to produce energy is kind of बिटा एथे मैं तो नू रियक्शन लिखके दखावांगी respiration दे प्रोसेस ची रियक्शन हुन दी है बिटा सा किर्या दे वेच आ साड़े glucose ता फॉर्मुला है C6H12O6 जदो oxygen दे नाल ए रियक्शन करदा है तो what produces it produce carbon dioxide मैं balance नहीं करांगी क्योंकि balancing दासान हुए थे मतलब नहीं है यह तुसी करना चाहो ते कर सकते हो ठीक है carbon dioxide निकल दी है water निकल दा प्लस साड़े को energy निकल दी है energy निकल दी है heat निकल दी है जिस प्रोसेस ची निकले heat निकले that process is known as exothermic process कि उन्हों आपा कहने है यह ताप निकास्ती के रहा endothermic के ताप सोखी यह ही energy एदर हुंदी जा एही heat एदर हुंदी ता ओप होना सी endothermic process reversible नहीं है क्यों क्योंकि एक वरी glucose oxygen ना ची तो रियक्ट करके carbon dioxide दे water बना देने physical process भी नहीं है chemical change है क्यों गुलुकोस टोट के नविया चीचाच बने आ है जिन्हों carbon dioxide दे water कहने है यह दा मतलब केड़ी option सही है exhaust thermic process जिन्हों अपा की कहने है बिटा जिन्हों अपा कहने है ताप निकास्ती किरिया साड़े शरीर दे सैला विचली oxygen गुलुकोस ना मिल दी है अते उर्जा पैदा कर दी है इस किरिया दा विशेश ना सा किरिया है जिन्नूं English चथे लिख्या गया है respiration ठ chemical reaction of sodium sulfate very important reaction sodium sulfate दी जड़ी chemical reaction है ओदे नाल की हुंदा है barium chloride reaction करता है ते white precipitate बन देने ठीक है बिटा reaction लिखन जा रही है मैं sodium sulfate ठीक है बिटा this is your sodium sulfate एदे नाल अपा की कहने है barium chloride दी reaction है देखो मैं कुछ नहीं अपने को लिखरी जो है बस यह है कि मिन्नों formula आंदे ने एदा मतलग इस lesson नो solve करन ली एदी त्यारी करन ली who have to learn the formulas sodium sulfate plus barium chloride दी जड़ो reaction हुंदी है we have barium sulfate with us ठीक है बिटा barium sulfate और अगली जड़ी चीज सा डिको barium sulfate दे नाल बन दी है NACL की बन दी है NACL और तो अनुपता है कि NACL ते नमक है और अवदे अवखेप नहीं हुंदे अवखेप मतलब precipitates नहीं हुंदे एदा मतलब the right answer is barium sulfate options फोल चल दिया hydrochloric acid HCL ठीक है बिटा barium sulfate तो अदे सामने formula आ गया chlorine तो अनुपता है that is CL and sulfur तो अनुपता है S एदा मतलब सा डी option केडी सही है सा डी option सही है barium sulfate सा डी option केडी सही है barium sulfate और बिटा एदे white color दे PPT बन दे है और very important reaction है इसलिए तुसी याद रखना है that barium sulfate तो चिट्टे अव केप बन दे ने ठीक है बिटा चिट्टे अव केप जिन्हों आपा कहने है white precipitates now what is our next reaction which of the following gases used in the storage of fat and oil containing food for a long time बिटा इस प्रसेस मूँ आपा रैं सीडिटी वी कहने है रैं सीडिटी प्रसेस एथे मैं ता नो explain करना चावांगी कि what basically this process is known कि जेडे चीज़ा fats जा oils निया बनिया हुन दियाने उन्ना दा ऑक्सी करन हो जान्दा है अथे ओ दुरगंद देन लग पैंदियाने उन्ना दी गंद अथे स्वाद बदल जान देने आम करके चर्बी यते तेल युक्त खान वले पदार्था विच ओ पदार्थ जो ऑक्सी करन नो रोक दे हन ओ मला देनने अपा रैंसीडिटी प्रसेस नो कौन रोक दे हन कार्बन डैक्साइड फॉर्मुला तो अनुपता है सियो टू नाइट्रोजन गैस फॉर्मुला तो अनुपता है एंटू ऑक्सिजन गैस फॉर्मुला तो अनुपता है ओटू एंड नियून गैस बेटा अपा किन्नों मला देनने आ कि जेड़ा साड़े जेड़े फूड है ओ सेफ रहन एदि यह थे बहुत इंपॉर्टेंट है एक्जांपल मैं लगाँगी चिपस दे पैकेट चिपस दे पैकेट तुसी जदो मणची खाओ फ्रेश हुन देने क्यों क्योंकि उन्ना विच अपा केडी गैस पर दिनने आर ओप्शन बी ज राइट नाइट्रोजन गैस की पर दिनने आसी नाइट्रोजन गैस चिपस वाले चिप्स दे थहले विचो हवा कड की nitrogen gas पार दिंदी जन्दी है क्यों पार दिंदी जन्दी है ताकि ओ ओ ओक्सी करन ना कर सके ओ ओक्सी करन ना कर सके पिटा इसलिए सदी option केडी सही है nitrogen gas question 5th the neutralization reaction between an acid and base is double displacement मैं ता नुआ reaction या टाइपस बहुत अच्छी तरह समझाएगा है double displacement ठीक है ना मिटा double displacement single displacement reaction addition reaction के decomposition reaction कैंता जदो उदासी नी करन किरया हुं दी है किदे विच हुं दी है ते जाब आते खार दे विच ते केडी reaction हुं दी है ते मताब एक सिंपल जी reaction लिखके देनी मैं कोई ओखी reaction नहीं दे लिखके देनी एक सिंपल रेक्शन है तो नुपता है तो अड़ा की बन जाना है एनने एक सिंपलेस्ज खके ना क्लस वोतर ठीक है एनने चिंपल प्लस वीच ते लिखके ए बदले देरपोर दिस एक्जाम्पल ओफर डबल डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन ठीके बिटा अगे गल कर देयां वन मैटल रियक्ट विद एसेड बहुत इंपोर्टन कोश्चन और एदेच में एक्जाम्पल जिंक दी लवांगी माल लो केंदा जदो मैटल तो अडे एसेड देनाल रियक्ट करन ता ओक केड़ी केड़ी चीज बन दी है माल लो अपका मैटल लेलने है जिंक तो अडे समने पहले करके दिखावांगी फिर तो असी ऑप्शन होल जावांगे आस असी लेल लेया अपना मैटल आसा डपात तिजाब लेल लेया ओक एंदा जदो एनना द बेटा जदो वी ए पल्ले बालो एनी कलना जिंक थे कोई भी मैटल होवे थे कोई भी एसेड होवे देखो बही जिंक सलफेट सा डबान गया ते बार चे सा डेको की गई हाइड्रोजन देर इस ओल्वेस एवुलिशन ऑफ हाइड्रोजन गैस बेटा एक तो नुहिंट होड देना चान्या हमाइ जदो भी तुसी हेच्टू दा मैं अड़ पाया ना इना मतलब की है इना मतलब इना मतलब इदी ग्यास बण रही है जिए कि एर और ठलेलों होवे तो दा मतलब होदे की बान रही है प्रैसी पीट इंट पीट जे तुसी ऊथे यह विरन सलफेट देना कि अब खेप है ते एधा साफ पता लगना सी कि अब खेप है ते एधी PPT एधी PPT बन रहे है ठीक है Now what is our next reaction which type of reaction is this this is CA जिन्हों आपा कैल्शियम ऑक्साइड करने है प्लस वाटर और साडेको बन दा तो अड़ा कैल्शियम हाइड्रोकसाइड प्लस हीट एनरजी कि अन्दा एक किस तरह दी reaction है types of reactions आपा बहुत चंगी तरह कार चुके हैं बिटा होने थे दिता है combination reaction combination मतलब की दो चीजां combine करके नवी बनी है decomposition reaction अपका turn to T है displacement reaction एक दूजे दी जगा लही है जा none of above तो अनुस साफ देख रहे है कि ये reaction की है कि दो चीजां मिलके एक नवी चीज बनी है ये दा मतलब ये reaction की है combination reaction बेटा एक गल में तरह थे होर दसना चाहांगी कि मैं थे heat energy लिख है जे options combination दी जगा एक्जो थर्मिक reaction हुँदा एक्जो थर्मिक E-X-O एक्जो थर्मिक ताप निकास्ती किरिया तब फेर भी साड़ा O option सही आना सी क्योंकि जेड़ी भी reaction है जेटे चीज हीट निकल दी है उन्हों अपा ताप निकास्ती किरिया कहने है calcium oxide आते पाणी मिलके एकल्ला उतपाद बना देने जो है calcium hydro oxide ता मतलब साड़ी केडी option करेक्ट है साड़ी A option करेक्ट है नाओ वट इस दे नेक्स कोशन वेरी इंपोर्टन एदे नालता दे बहुत कंसेप्ट क्लियर होंगे इन दे फॉल्विंग रेक्शन विच सबस्टांस इस ऑक्सीडाइजड बेटा तु आड़े को टाइम बहुत काट को ना सौ कोशन तुसी एक सो वी मिन्टांच करने है यसलिए तुसी की करो की वर्ड लबबो कोशन से विच की वर्ड केडे ने उन्हें क्या केडा सबस्टांस ऑक्सीडाइजड हो रहे है उन्हें ऑक्सीडाइजड होना की हुन्द है ऑक्सी करन बेटा ऑक्सी करन की हुन्द है किसे चीज विच ऑक्सीजन दा एड हो जाना उन्हों अपा की कहने है ऑक्सी करन ठीक है तो किसी चीस चोप जे आक्सीस ला निकल जाना उन्हों कंदै लगू करन अधिशदे वीच इगकशन हों यांगी ऑक्सीडेशन भी होवें लगू करन नों अग्लिश चे कहने हा रेडाक्षिंड्स घे तरण भी हो वे ता उना एक्षेंट सो आपा केंगे रिंगुड रिडरोजातों के Nahumen, यह ईचहां से भी आजे कि पेपर जे केदी उदारने दे रिडरोजातों मैंकि डिया रूदा केंगे वोन देखो एच ओक्सीकरन किदा होया है बेटा, ओक्सीकरन एदे विच होया है, किदेच ओक्सीजन एड होई है, हाइड्रोजन चुछ, एदा मतलब सादा सही उक्तर की है, सी, क्योंकि ओक्सीजन किदेच एड होई है, हाइड्रोजन दे विच, ते, ओक्सीजन निकली किद चो है, C-U-O चो, एदा मतलब जे आंदा की reduced कॉन होया है, जा लगू करित कॉन होया है, तो आदा answer आना सी, C-U-O, ओके बिटा, now, what next, question no. 9, when ferrous sulfate is heated strongly and it undergo decomposition to form ferric oxide, key words की है, ferrous sulfate, ठीक है, छेती-छेती हो दा formula लेख लो, अपनी रख दे विचे, ferrous sulfate, कि दे च बदलिया भी, ferrous sulfate, कि दे च बदलिया है, जे तुसी मेरी पहले ही, जा दूजी वीडियो देखो, तो दे जे question सी, कि iron प्लस copper sulfate, ते उत्थे पुछया कैसी कि copper sulfate निल्ला है, ते iron sulfate दा color केड़ा हुंदा है, ते मैं देता सी green, मैं देता सी green answer, हाना पेटा, हुना देखो, कि जे तो ferrous sulfate नो अपा heat करते हैं, ते वो decomposition, मतलब तुट कि दे विच, ferric oxide, ferric oxide ता साथा formula, Ft2O3, वैसे मैं तो अडेल ये reaction लेक देनी है, ते नाल sulfur dioxide भी सा deco-produced हुन दिया है, sulfur trioxide भी सा deco-produced हुन दिया है, ठीक है, उन्हें क्या कि, जदो ये टुटदा है, ते मेल पोड़क्त हो दा फैरिक ऑक्साइड पन्दा है, तो color कितना अचेंज होएगा, जे तुसी मेरी पहली वीडियो देखी है तो तो अनु बहुत क्लियर है कि फैरस अप्साइड दा ग्रीन कलर होएगा, दमाग लाओ, अथे ब्लू है, यहां मतला पहली option नहीं है, क्योंकि color ते green है, पर हुनता नु फैरिक ऑक्साइड दा color पता होना चा फैरस अप्साइड क्रिस्टला ध्रंग जानदा है, तो पानी भी भुवा देन देने जाल होणला रं बदल जान ते और गरम करन ते ओफैरीक ऑक्साइड सल फटर ट्राइ ऐक्साइड से च्ट जान देने, फैरेक ऑक्साइड एक zach गोस है, ज़द्धू की Cellfa डैक्साइड ह कैसा ने देखो मैं तानू सारा कंसेप्ट क्लियर कार दिता है दे बारे सो मैंनू नहीं लगदा हूं तानू कोई प्राबलम आएगी इस कोशन चे नो कोशन 10 यू आर गिवन फॉल्विंग केमिकल रेक्शन देखी लग दिया ना देखी लग दिया रेक्शन उन्हें किती है देखो उन्हें किती है अपा रेडॉक्स रेक्शन ठीक है अधना अंसर मिल गया सानू उन्हें मैं तो अंदर सकी है कितना कहना कि जड़ी आ के रहा है इस रेक्शन रिपर्जेंट कंबिनेशन रेक्शन के डबल डिस्प्लेस्मेंट Redox के Displacement Double Displacement के Redox के Decomposition As well as Displacement Reaction ये तो अडेली में Homework चाड़ता ये में तो अडेली की चाड़ता? Homework और मैं अपनी सब तो पहले Chapter दे विच सब तो पहले ये ही Reaction करवाऊंगी ये तो अडेली Homework में इसलिए चाड़ता ताकि तुसी Study करो की बटा एक इतना दी Reaction है? एकदम है तानुदास्ता ये दा मतलब एवी हो सगदी Option क्योंकि ये च्वी डिडाउक्स Reaction है एवी हो सगदी है Option क्योंकि ये च्वी डिडाउक्स Reaction है उन देखना रहना है Displacement है के Double Displacement है This is Homework सब तो पहले इस Reaction नो मैं डिसकस करांगी अपने नेक्स लेक्चरच ठीक है बटा? Now, what next? What next is All the methods mentioned below can be used to prevent the food from getting rinsed except सारे methods foods नो दुरगंतता तो बचान लई है पर केडा नहीं है Storing the food in airtight containers बिलकुल सही method है Storing the food in refrigerator बिलकुल सही method है Keeping the food in clean and covered containers Always touching the food with clean hands की करिये फिर? दसो भी की करिये? This is also your homework ए दोनो कोशन में अगली पीपीटी चे डिसकस करांगी बटा क्योंकि ए दे नाल तुसी रैंसिडिटी दा इस पढ़ोगे नाले तुसी मेनू आंसर दा होगे की माम ए दो दा आंसर ए है You just comment on the video की इनना दोना दा आंसर ए है ठीक है? Now question 12 When lead nitrate is heated The gas which is produced with brown color Is lead nitrate What is the formula of lead nitrate? PBNO3 twice PBNO3 twice जिदो अपा इनू heat कर देया We get PBO PLUS NO2 PLUS एक चीज़ और निकल दी है O2 PLUS O2 जिन्नों अपा की कहने है Oxygen बेटा होने थे Question की पुछया गया है जिदो lead nitrate नो इसी heat कर देया The gas is produced brown color यह gas केड़ी है तो नो पता है की oxygen दा की color है यह एनॉटी दा की color है पता लग गया की दो गैसा निकल रही है यह मतलब Our right answer is nitrogen dioxide बेटा confused नहीं होना Because oxygen gas भी निकल दी है ठीक है ना पुरे रंग दा तुमा निकल दा है और यह तुमा nitrogen dioxide दा है ठीक है Now What next एक question ना answer है B That is nitrogen dioxide Carbon dioxide दा दानू फॉर्मूला पता है मिन्नू नहीं लगदा है मिन्नू लिखन दी लोड है ठीक है Next question 13 During the electrolysis of water Which gas is produced at anode यह दे ली पड़ो पड़ाओ पड़ाओ जलंदर ते मैं बहुत सारियां किर्यावा कराई हूँ यह 13 किर्यावा मिन्नू लगदा है Nearly मेरिया उत्थे ने तुसी बेटा सारियां किर्यावा देख सकते हो Because these are very important during मतलब तो अड़े Meritorious दे एक्जामना क्योंकि मैं हर किर्यादी Each girl clear कीती है और उत्थे भी मैं Electrolysis of water दी किर्या एन्ही अच्छी तरह करवाई होई है उत्थे मैं एक code बनाया सी AO AO and CH बेटा जे आजे इनोड़ते की निकल दा है ते Oxygen जे आजे के थोड़ते जे ने च्छी निकल दा है Hydrogen ठीक ही ए पिटा यह दा मतलब साड़ा Option की दा है साड़ा Option ठीक है B Because यह थे नोड़ते पुच या और राइनोडते साड़ा की निकल दा है नोड़ते निकल दा है जेड़ा साड़ते इनोड़ है ओते सादा निकल दा? Oxygen. ठीक है बिटा? एनो ओते सादा की निकल दा? Oxygen. इसलिए सादा आंसर की है? B. सादा आंसर है 13th दा? B. Now, what next? Next is 14th question. A solution of substance X is used for white washing. Name the X. केंदा? X नुँ अपा यूस कर देया? White washing लहीता. O X दा नाम दा? So, बिटा? Sodium hard oxide दाता नुँ formula पता है? NaOH. ठीक है बिटा? Magnesium hard oxide दाता नुँ formula पता है? की उन्दा है? Magnesium hard oxide दा formula? MgOH. MgOH twice. क्यों? क्योंकि magnesium दी विलंसी जडिये दो है. Calcium oxide दा formula है C. A. O. और सादा answer है C. सही calcium oxide. बिटा? Calcium oxide. जिन्नों तुसी की केंदे हो? अन्भुजया चूनना. की केंदे हो? अन्भुजया चूनना. एन्नों अपा जडे अन्भुजया चूनने नुँ आया? अपा उप्योग कर देया कि दे विच वाइट वाइट वाशिंग्च. ठीक है बिटा? आर फॉर्टेंथ, आर राइट आंसर इस calcium oxide. फिफ्टीन, जिल्वर कॉलाइट विच टाइप व रेक्शन टेक प्लेस? बिटा, सब तो पहले ता इस चैप्टर ली तो नुँ रेक्शन रटिया होनिया चाही दिया है. मेरी कोशिश होएगी कि मैं ता नुँ नोट्स देद देखो बिटा, सिल्वर क्लोराइड है, एजी प्लस सील है, ठीक है, एजी प्लस सील टू, उनने कहनदा कि यह कितना दी रेक्शन है, तो अडे सामने ही है कि सिल्वर क्लोराइड है, जिडा, ओ एजी प्लस सील टू ची टूट गया, तेदा मतलब displacement नहीं होई, combination नहीं होई, कि विच टाइप ओ रेक्शन इस, इस दीकंपोजिशन एक्शन, रेक्शन रेक्शन नहीं है, क्योंकि ना उक्सिडेशन होई थे ना साधी रेक्शन, दिस इस यूर असाइन्मेंट, आध दस फॉर्मूले में लिखे है, मिगनेशियम ऑक्साइड, चिट्टे रंग दा पा आधे की लेक्के देने तुसी मिन्हों, एना दे मिन्हों तुसी लेक्के देने है, फॉर्मूले में कमेंट सेक्शन दे विच तो आधे सार आधे फॉर्मूले चेक करने है, और आधे गल्तियां करनी है, तो प्लीज बेटा, एना दे मिन्हों फॉर्मूले लिखो, पेजो, copper sulfate the coal, barium sulfate the coal, lead diodate the coal, iron sulfate the coal अना सारे अंदे colors अगे लिखे होई है, very important हो, याद कर लो कि copper sulfate नीले रांग दा हुँदा है, barium sulfate दे अप केप चित्ते रांग दे हुँदे है, lead diodate पीले अप केप हुँदे है, ठीक है बिटा? So, one is your homework this and the other is the question number 10th and 11th, so watch the PPT again again and saddenal बने रहो, पड़ो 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 आप जलंदर दे, उत्ते ता, demeritoriously असी ट्यारी करा रहे हैं, so please, you were born with wings, don't crawl, learn to use them to fly and fly and fly, thank you so much. So, one is your homework this time.